अब हम एक्सेप्शन को थोड़ा और अच्छे से, थोड़े एडवांस लेवल पे भी ले जा ले जा सकते हैं। हम यहाँ पे ये कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ। अब मैं जैसे यहाँ पे कोई भी नंबर ना डालूँ और मैं यहाँ पे डिवाइड पे क्लिक कर दूँ तो एक एक्सेप्शन आया, फॉर्मेट एक्सेप्शन। अब हम चाहते हैं ये भी ना आए, तो हम यहाँ पे एक चीज़ ये कर सकते हैं, आ, हम यहाँ पे ये कर सकते हैं कि जैसे ही टेक्स्ट बॉक्स, दोनों टेक्स्ट बॉक्स चेंज हो यहाँ पे, या फिर हम यहाँ पे एक चीज़ कर सकते हैं। ओह सॉरी, मुझे स्टॉप करना पड़ेगा। स्टॉप करने के लिए आप यहाँ पे pause button, sorry stop debugging पे क्लिक कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि ये वाला जो कोड है वो तभी चले जब हमारे दोनों टेक्स्ट बॉक्स के अंदर कुछ वैल्यूज़ हो। तो ए इज़, अब इसे कैसे लें, a is greater than zero, नहीं ज़ीरो नहीं चलेगा, एक्चुअली मैं आपको समझा नहीं पा। हम यहाँ पे ये कर सकते हैं, इफ़ हम एक कंडीशन लगाएंगे, first text box dot text dot length is greater than zero और sorry less than zero, equals to zero कर देते, मतलब उसमें कुछ नहीं है, और second dot text box dot length equals to zero, मतलब अगर दोनों में से एक की भी ब्लॉक की लेंथ अगर ज़ीरो हुई तो हमें ये वाला कोड चलाना है, नहीं तो हमें फिर ये वाला कोड चलाना है। हम यहाँ पे इसे एक्स सॉरी एल्स पार्ट के अंदर लिखने वाले हैं। हम यहाँ पे एल्स ब्लॉक चलाएंगे और हमने यहाँ पे एल्स ब्लॉक लगा दिया। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं please enter values to divide. तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये इसकी ज़रूरत क्या है। हम चाहते हैं कि यूज़र को हम अच्छा से अच्छा एक तरीके से फील दें ताकि वो ज़्यादा परेशान ना हो। तो आप देख सकते हैं जैसे ही वो डिवाइड पे क्लिक करेगा यहाँ पे आ रहा please enter values to divide, और फिर यहाँ पे उसने जैसे थ्री और यहाँ पे उसने टू डिवाइड किया तो आंसर ऑब्वियस आंसर ऑब्वियस ही बात है वन आने वाला है क्योंकि इंटीजर वैल्यू। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे हम कुछ तरीके से ये कर सकते हैं कि हमारी एप्लीकेशन क्रैश ना हो, और एप्लीकेशन क्रैश ना हो तो ताकि यूज़र का जो मतलब एक तरीके से हमारी एप्लीकेशन के प्रति यूज़ करने का जो पेशेंस है वो खो ना दे। अब ये हम एक्सेप्शन के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे इफ़ स्टेटमेंट लगाया ये एक तरीके से इसलिए क्योंकि हमें यहाँ पे पता अगर उसकी लेंथ ज़ीरो होगी तो हम उसे नहीं चलाना चाहते। लेकिन अब हमें ये नहीं पता था, हम हर बार चेक नहीं कर सकते कि हम यहाँ जैसे यहाँ पे लिखे कि if C sorry B B equals to C equals to zero, हम फिर मतलब कोई एप्लीकेशन ऐसे यूज़ नहीं कर सकते, सी इक्वल्स टू मतलब इसे कर सकते हैं, लेकिन ये एक तरीके से टीडियस पार्ट होगा। तो ये एक सिंपल एग्जांपल था मैं जो आपको एक्सेप्शन का समझाना चाहा। एक्सेप्शन का मैं यूज़ फिर से बता रहा हूँ गाइस, ये इसलिए यूज़ होता है ताकि एप्लीकेशन क्रैश ना हो या फिर मिसबिहेव ना करें हमारे यूज़र को।
तो यहाँ पे जो मेन पार्ट था वो ये समझाने का था कि हम यहाँ पे ट्राई करेंगे किसी चीज़ को चला यूज़ करने का या फिर रन करने का। अगर वो रन होती है तो अच्छी बात है, अगर वो रन नहीं होती है तो हम कैच ब्लॉक का यूज़ करेंगे। फाइनल ब्लॉक फाइनली ब्लॉक का मैं यूज़ आपको दूसरे वीडियोस में बताऊंगा। तो इसी के साथ हमारा एक्सेप्शन का वीडियो खत्म होता गाइज। होपफुली आप इसे समझे हों, होपफुली आप इसे इंप्लीमेंट कर पाएँ। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें प्लीज़ पोस्ट करें। और एक चीज़ और, हमारा गिव अवे अभी भी रन हो रहा है, तो आप प्लीज़ हमारे उस वीडियो को देखिए, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ और आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारे वीडियो खत्म होता है guys. Thank you for watching and see you in the next video.